समस्कार दोस्तो आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत खुबसूरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप बच्चों को स्वाटर में या किसी लेडिस प्रोजेक्ट में डाले या जन्ड स्वाटर में भी आप डालेंगे तो यह बहुत अच्छा तो डिजाइन बताने से पहले आप से अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता है तो चलिए फ्रैंस हम डिजाइन बनात तो पहली लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बुन लिए है अब रॉंग सैट से भी सभी फंदे सीधे बुनने है इस डिजाइन में हमें दोनों सैट से सिर्फ सीधा सीधा ही बुनना है और आर्ट लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है डिजाइन ध्यान से देखिएगा यह जब दिजाइन बेहत खुबशुरत है और आने में बहुत ही आसान तो हमने दो लाइन सीधा-सीधा बुन लिया यह दिजाइन का लाइन नहीं है बलकि यह बाइस लाइन के लिए बैस लाइन तेयार हो गया है तिसरे लाइन से हम अपना दूसरा कलर अटेश करेंगे तो मैंने अपना दूसरा कलर अटेश कर लिया है अब यहां से डिजाइन शुरू होता है तो अपने सेकेंडरी कलर से हम पहला फंदा सीधा बनेंगे नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे फिर छे फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे फिर एक फंदा सीधा तो यह देखिए हमारे दस फंदे हो गया दस फंदे का यह डिजाइन है और इनहीं दस फंदों को हमें पुरी लाइन में रिपीट करना है यानि अब एक फंदा और हम सीधा पुरेंगे फिर एक फंदा स्लिप करेंगे फिर छे फंदा सीधा एक फंदा सीधा और यहां से हमारा तीसरा डिजाइन शुरू हो जाएगा यानि एक फंदे को स्लिप करना है फिर छे फंदे सीधा फिर एक फंदे को स्लिप करना है और लास्ट फंदा सीधा तो हमारा डिजाइन का ये पहला लाइन कम्पलीट हुआ लेकिए छे के बाद हमारे अगले में दो फंदे बीच में दो slip किया हुए फंदे के बीच में दो फंदे आ रहा है तो हमारा पहला लाइन कम तेट हो गया wrong side से हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे next फंदा ये slip किया हुए फंदा इसे slip करेंगे उसके पहले हमको उन अपने तरफ करेंगे फंदा सीधा फिर उन अपनी और slip किया हुए फंदे को slip करेंगे उन दूसरी और अगला फंदा सीधा तो इन ही दसो फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है एक फंदा सीधा उन अपनी और अगला फंदा स्लिप करना है उन दूसरी और छे फंदा सीधा उन अपनी और एक फंदा स्लिप करना है उन दूसरी और एक फंदा सीधा तो इन ही दस फंदो को दूराते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे हमारा दूसरा लाइन ये complete होता है अब हम सामने की तरफ हैं और ये हमारा तीसरा लाइन है तो अब इस लाइन में हम अपने primary color से बुनाई करेंगे तो पहले फंदे को slip कर लेंगे फिर आठ फंदा हम अपने primary color से सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ यानि देखें बीच के छे फंदे और साइट के दोनों फंदे ये हमारे आठ फंदे सीधे हो जाएंगे और ये बीच के जो दो फंदे हैं इन्हें हम slip कर लेंगे फिर आठ फंदे सीधे ये छे फंदे और साइट के दो फंदे ये आठ फंदे सीधे और बीच के ये जो दो फंदे हैं इन्हें हमें slip करना है तो आठ फंदा सीधा दो फंदा slip करना है आठ फंदा सीधा बुनने के बाद लास्ट में जो ये फंदा है इसे हम slip कर लेंगे और रॉंग साइट से slip किया हुआ फंदा slip कर लेंगे और बुना हुआ फंदा सीधा उन अपने और slip किया हुआ फंदा slip करना है उन दूसरी और बुना हुआ फंदा सीधा उन अपने और slip किया हुआ फंदा slip करना है उन दूसरी और बुना हुआ फंदा सीधा तो इस तरह हमारा ये चौता लाइन कम्प्लीट होता है अब पांचवे लाइन में हम अपने सेकेंडरी कलर से तीन फंदे सीधे बनेंगे एक दो तीन नेक्स फंदे को slip करेंगे फिर दो फंदा सीधा नेक्स फंदे को slip करेंगे और छे फंदा सीधा देखें दो फंदे जो हमने slip किये थे वो और दो साइट के फंदे ये छे फंदे हमारे सीधे हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे दो slip किये हो फंदे और दो side के फंदे छे फंदे सीधे हो गए, अगले फंदे को हमें slip करना है फिर दो फंदा सीधा नेक्स फंदे को हमें slip करना है, फिर छे फंदा सीधा यानि हमारा पहला लाइन बस ये ध्यान देना है हमें 6 फंदा सीधा फिर next फंदा slip करना है फिर 2 फंदा सीधा अब देखेगे ये 2 फंदे जो हैं वो इन 6 फंदों के तीसरे और चौतरे फंदे हैं 2 फंदा हम सीधा बनेंगे next फंदा slip करेंगे लास्ट में तीन फंदा बचेगा उन्हें हम सीधा बुनेंगे अब रॉंग साइट से बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करना है बुनेंगे फंदे को सीधा बुना है और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करना है स्लिप करने से पहले उनको अपनी तरफ कर लेना है सेवन्थ रो और फ्रंट साइट और अपने प्राइमरी कलर के उन से अब चार फंदा सीधा बनेंगे एक, दो, तीन और चार और जो ये दो फंदे हैं इन्हें हमें स्लिप कर लेना है अब चे फंदा और साइट के दो फंदे इन आठ फंदो को हमें सीधा बने लेना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ तो आठ फंदे को स्लिप किया अब देखे फिर दो फंदा आ गया तो इन दो फंदो को हमें स्लिप करना है और बीच के दो फंदो को हमें स्लिप करना है लास्ट में चार फंदा बचेगा जिनने हमें सीधा बुन लेंगे और रॉंग साइट से बुने हुए फंदे सीधे बुने जाएंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा तो देखिए फ्रेंट्स आर्ट लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है और यहां पर डिजाइन कम्प्लेट होता है और इन ही आर्ट लाइनों को हमें उपर उपर दुहराना है और देखिए एक यूनिक सा ये पैटर्न बनता चला जाएगा देखिए कितना खुबसूरत डिजाइन है बनाने में आसान और बनने के बाद बेहत खुबसूरत है और सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है आप इसे एक बाद जरूर ट्राइ किजे बेहत खुबसूरत डिजाइन है तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंदाया होगा यदि आपको डिजाइन अचा लगा हो तो प्लिज लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक्स पर वचिंग